आज मेरे बेटे ने मुझसे डिमांड की कि मुझे बहुत ही बढ़िया स्नैक्स खाना है। अगर आप घर में बना रहे हो तो ठीक है, नहीं तो बाहर से ले आओ। मैंने उसके लिए बनाया है आलू से सुपर टेस्टी स्नैक्स जो उसको बहुत पसंद आया। चलिए इसको बनाते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर कच्चे आलू ले लेने हैं। मैंने लगभग चार से पाँच आलू लिए हैं। आपको अपने फैमिली में जितने लोगों के लिए ये नाश्ता बनाना है यानी स्नैक्स बनाना है उतने आप आलू ले सकते हैं। आलू एकदम साफ़ हैं। आलूओं को हमें छिलनों की मदद से अच्छे से छील लेना है। जैसे ही आलू छिल जाएं तो इनको साफ पानी से अच्छे से धो लीजिए, धोना बहुत ज़रूरी है। और अब हमें कद्दूकस की मदद से आलूओं को कर लेना है अच्छे से कद्दूकस। ध्यान रखें आप आलूओं को कद्दूकस ही करें। यहाँ पर ये जो मेरी कद्दूकस है यानी कि घिसनी है, ये थोड़ी सी मोटे छेद वाली है। आपके पास अगर छोटे छेद वाली घिसनी हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अच्छे से आलूओं को हमें कद्दूकस करके हमें रख लेना है। तो आलू सारे कद्दूकस हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी कि इन आलूओं में डाल दूँगी थोड़ा सा नमक। इससे क्या होगा कि नमक डालने की वजह से आलू जल्दी पानी छोड़ देगा और हमें बनाने में टाइम नहीं लगेगा, फटाफट से हमारा नाश्ता बन जाएगा। तो बस नमक मिलाकर दो मिनट के लिए हम इसको कवर करके छोड़ देते हैं। दो मिनट में ही आलू पानी छोड़ देगा। यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं, आलूओं ने पानी को छोड़ दिया है, एकदम गीले हो गए हैं। ऐसा करना बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो जो नाश्ते का मिक्सचर बनेगा वो एकदम गीला गीला बनेगा और अच्छे से उसका टेक्सचर नहीं आएगा। हाथों से निचोड़ते हुए, दबाते हुए अच्छे से इसको सुखा लेना है, बिल्कुल भी इसमें पानी ना रहे। तो बस मैंने ऐसे ही सारे आलू के पानी को निकाल दिया है। अब मैं इसमें डालूंगी छः चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर यानी कि अरारोट। साथ ही साथ इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च यानी कि चिली फ्लेक्स। और अब मेरे पास यहाँ पर ये चीज़ रखा हुआ है, तो एक ब्लॉक चीज़ का हम इसमें कद्दूकस करके डाल देते हैं। आप मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं। साथ ही साथ इसमें मैंने पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल दी है। अब हम सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये जो नाश्ते का टेस्ट है ना, बिल्कुल पिज़्ज़ा के जैसा होता है, इसलिए मैं अपने घर में अक्सर इसको बनाती हूँ। अब हमें यहाँ पर मिक्सचर में से पोर्शन लेते हुए गोल गोल बॉल बना लेनी है कुछ इस तरीके से। तेल गरम हो चुका है तो फटाफट से गरम गरम तेल में इन सारी बॉल्स को हमें डाल देना है। और अभी हम नहीं छुएंगे, जब ये तल जाएंगे तो फॉक की मदद से यानी कि कांटे की मदद से इनको हमें ऊपर नीचे कर देना है, जिससे कि सेम कलर हर तरफ आ जाए कुछ इस तरीके से। ये देखिए, ये यहाँ पर तल चुकी है, बहुत ही बढ़िया इनका कलर आया है। इनको निकाल कर मैं रख लेती हूँ और एक मैं आपको चेक कराती हूँ। देखिए कितना कुरकुरा बना है। आप इस नाश्ते को ऐसे ही अपने बच्चों को दे दीजिए, वो खाएंगे टमाटो केचप के साथ। नहीं तो उसके ऊपर डालिए थोड़ा सा मोज़रेला चीज़, और चीज़ डालने के बाद दे दीजिए अपने बच्चों को। मेरे बेटे को तो ये बहुत पसंद आया, उसने बहुत चाव से इसको खाया। आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते। मैं जा रही हूँ ये अपने बड़े बेटे को देने के लिए, तब तक के लिए बाय बाय।